दोस्तों, नया साल मुबारक हो आपको। और आज हम 2021 के पहली सोमवार को अपना पहला वीडियो से रूबरू होना चाहेंगे। 2021 की पहली वीडियो देश के भविष्य, आपके सपनों या फिर child plan से करना चाहेंगे हम। तो इसके बदले एक और बात कहना चाहेंगे नया साल का स्वागत करते करते कि समाप्त होते पिछले वर्ष 2020 में मेरे मन, कर्म, वाणी एवं व्यवहार से यदि किसी को ठेस पहुंची हो तो मैं हृदय से क्षमा प्रार्थी हूं। आपका वर्ष 2020 में जो हमें प्यार, स्नेह, मार्गदर्शन मिला, साथ मिला, आशा करता हूं कि आगे भी ये सब बरकरार रहेगा और एक आशा के साथ मैं नया नया वीडियो ले के आपको पेश करता रहूंगा। मैं धन से तो अमीर नहीं हूं, लेकिन दिल से आप सबके लिए जरूर अमीर हूं। मैंने हरदम अपने शब्दों एवं वाणी के माध्यम से आपके हृदय को छूने की कोशिश करता रहा हूं। अगर समय के इस दौर में यदि मेरे से कोई भूल हो गई हो तो कृपया आप अनुज समझकर माफ कर दीजिएगा। हरदम आपके सहयोग, प्यार, स्नेह और मार्गदर्शन से आशा के साथ आपके सुखी जीवन की कामना करता हूँ। नौ वर्ष का अभिनंदन करता हूँ। हाँ, तो इस 9 वर्ष के नए वीडियो के साथ मैंने सोचा है यदि आपके भविष्य का निर्माण के लिए, आपके भविष्य की प्लानिंग के लिए अगर कुछ करना है तो सर्वप्रथम अपने जीवन में एक child plan जरूर लेने का प्रयास करेंगे। अगर आप एक माता पिता हैं तो अपने बच्चे का स्वास्थ्य, सुरक्षा, शिक्षा एवं समृद्धि यानी कि उनके भविष्य आपके हाथों में है। आप उनके उम्मीदों एवं सपनों के रक्षक हैं, इसलिए हर घड़ी उन्हें आर्थिक रूप से संरक्षित एवं सुरक्षित रखना आपका अहम और प्रथम कर्तव्य बनता है। तो यहाँ पर कुछ 5 पहलुओं को मैं आपके सामने प्रस्तुत करना चाहता हूँ, जो बहुत अहम पहलू है, बहुत महत्वपूर्ण विषय है, जिस विषय पे ध्यान देके आप चाहें तो एक सुरक्षित और अच्छा बीमा ले सकते हैं बच्चे के लिए, अपने भविष्य के लिए। ये मेरा एक बहुत लंबे दिन का अनुभव है जिसके आपके साथ शेयर करना चाहता हूं इस नए वर्ष में, नए अंदाज में, नए तरीके से। सर्वप्रथम यहाँ हम देखेंगे कि वो कौन से 5 पहलू हैं, 5 विषय है जिसको मुझे गौर से देखना चाहिए। तो एक नंबर में आप child plan लेने का सब सही समय क्या होता है इसे देखेंगे। child plan लेने का सही तरीका क्या होना चाहिए, child plan लेने के फायदे क्या होंगे, child plan लेने से नुकसान क्या होंगे, नुकसान भी होते हैं दोस्तों, इसे भी आप देखेंगे। और child plan कैसा होना चाहिए आपके बच्चे के लिए, आपके भविष्य के लिए, इसे भी हम देखेंगे। स्टेप बाय स्टेप संपूर्ण वीडियो देखेंगे तो आपको इन पांचों प्रश्नों के जवाब मिल जाएंगे। इन पांचों पहलुओं को मैं विस्तार से बताने का प्रयास किया हूं, क्या पूरा वीडियो जरूर देखें।
तो मैं योगेंद्र योगी अपने YouTube channel safe insured में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। इस नए वर्ष में भी आपका welcome करता हूं। ये चलते हैं हम लोग इन पांचों पहलुओं के साथ। तो सर्वप्रथम पहले पहलू पर हम लोग ध्यान देंगे कि child plan लेने का सही समय क्या होता है। ध्यान पूर्वक सुनिएगा मित्रों, आपको जरूर इससे फायदा मिलेगा, मुझे पूर्ण विश्वास है। तो यहाँ हम कहेंगे कि मेरे हिसाब से child plan लेने का सबसे सही समय बच्चे के जन्म लेने के बाद जो आपका सर्वप्रथम छठी मनाते हैं, या फिर यूं कहें कि जैसे ही जन्म लेने के बाद छठी मनाते हैं, वो होता है बच्चे के लिए सबसे उचित और सही समय। क्योंकि इस सरकार का भी एक कथन है कि कम से कम बच्चा या बच्ची जो भी जन्म लेता है तो उस दिन या उनके छठी के दिन कम से कम 100 वृक्षारोपण जरूर करना चाहिए, जिससे वो मेरे रक्षक होंगे, वो मेरे बेटे के समान होंगे या बेटी के समान होंगे। तो इसी प्रकार हम कहेंगे कि उस दिन अगर एक आप पॉलिसी लेते हैं तो अपने भविष्य के साथ साथ अपना और अपने संपूर्ण परिवार का रक्षा करते हैं, या फिर एक तरह से एक लंबी अवधि का पेड़ लगा देते हैं, जिससे बहुत सारे फायदे होते हैं। तो सही समय पॉलिसी लेने का, child plan लेने का वही होता है। तो हम का इसलिए छठी के दिन को महत्वपूर्ण बताते हैं क्योंकि वो एक ऐसा समय होता है जिस दिन आप अपने इष्ट मित्रों, संबंधियों, दोस्तों सबको इन्वाइट करते हैं, बुलाते हैं। उसमें आपका एक शुभचिंतक, आपका दोस्त, वो एडवाइजर, वो एजेंट भी मौजूद होता है जो कि इस सुख में भागी होता है। तो जिस दिन उस बच्चे का इस धरती पर नींव पड़ता है उस दिन सारे हितैषी दोस्त मित्र उपहार स्वरूप बहुत कुछ देते हैं। लेकिन हमारा आपसे एक महत्वपूर्ण विनती होगा कि आप अपने बच्चे के लिए एक child plan उपहार के रूप में जरूर दें। वो आपको जो मर्जी बनता है, जो आपका इच्छा करता है, जो आप अफोर्ड कर सकते हैं, या फिर बच्चे के भविष्य में आने वाले खर्च के लिए जितना आपको उचित लगता है उतने का आप चेक काट के रख सकते हैं। और उन एडवाइजर बंधु को, उन एजेंट महोदय को आप जरूर इनवाइट कर सकते हैं कि आप कल आइए, परसों आइए, लेकिन एक आज के शुभ दिन पे एक हमारे बच्चे के लिए पॉलिसी जरूर कर दिया जाए। ये होता है लाइफ में अगर child plan लेना है तो सबसे महत्वपूर्ण और उचित समय। ऐसा बात नहीं है कि अगर आपका आपके बच्चे का छठी बीत गया है तो आप पॉलिसी नहीं ले सकते हैं। आप अपने बच्चे के लिए कभी भी पॉलिसी ले सकते हैं। इसके लिए कोई बंधन नहीं होता है कि 0 साल में ही पॉलिसी लेना है। 0 से लेकर 12 साल, 18 साल तक आप पॉलिसी कभी भी ले सकते हैं। दूसरा पहलू हम लोग देखेंगे कि child plan लेने का सही तरीका क्या होता है, या फिर सही उचित तरीका कौन सा होना चाहिए। तो यहाँ सर्वप्रथम बोलेंगे आप यदि बच्चे के नाम से पॉलिसी ले रहे हैं तो उनका एक नामकरण होना चाहिए। वैसे इसमें भी कोई बाउंडेशन नहीं है कि जिस नाम से, जैसे बच्चा आपका जैसे ही छठी का दिन होता है तो कोई जरूरी नहीं है कि उस दिन जो नाम रख दिए वही नाम हमेशा चलता रहेगा या वही डेट ऑफ बर्थ, जन्म तिथि हमेशा चलता रहेगा। हो सकता है कि जैसे ही बच्चे बड़े होते हैं या फिर पंडित जी या फिर जो भी आप अपने धर्मानुसार जो आप मुहूर्त निकालते हैं, नाम रखते हैं या जन्मदिन तय करते हैं, तो उसके अनुसार ये परिवर्तन भी हो सकता है। लेकिन child plan लेने का सही तरीका की अगर बात करूं तो इसमें विशेष ध्यान जरूर इसको दीजिएगा कि बच्चे का नाम क्या है, बच्चे का जन्म तिथि क्या है, डेट ऑफ बर्थ, और बच्चे में नॉमिनी कौन है। नॉमिनी बोले तो हमेशा देखेंगे कि नॉमिनी के रूप में बच्चे की माता जी को ही नामित किया जाता है, लेकिन हर Insurance कंपनी की हर अलग अलग तरह की पॉलिसी होती है। उसमें होता है कि बच्चे को ही आप नॉमिनी बना देंगे और Insurance की कुछ कंपनियों में होता है कि बच्चे को नॉमिनी बना देंगे और बच्चे के माता जी को अपॉइंटी के रूप में नामित कर देंगे। और नहीं तो कुछ पॉलिसी कुछ Insurance कंपनियों में या कुछ child plan में होता है कि बच्चे के नाम से ही पॉलिसी लेंगे और फादर्स जो होंगे प्रपोजर हो जाएंगे, पिताजी प्रपोजर हो जाएंगे और फिर बच्चे की माताजी नॉमिनी हो जाएंगी। ऐसा भी होता है। तो हर कंपनी का अलग अलग child plan होता है, लेकिन जो उसमें सुटेबल हो उसे ही आप लें संपूर्ण पढ़ के। और एक महत्वपूर्ण ध्यान देने वाली बात यह है कि कभी भी आप अपने बच्चे के लिए पॉलिसी लें तो प्रपोजर के रूप में पिताजी ही बने तो ज्यादा अच्छा रहता है। दादाजी को कृपया प्रपोजर नहीं बनने दें, या दादाजी अगर अपने बच्चे के नाम से, नाती पोता के नाम से अगर पॉलिसी लेना ही चाहते हैं तो फिर उसमें प्रपोजर पिताजी, बच्चे के पिता को ही बनाए तो ज्यादा उचित होता है, क्योंकि जहां प्रपोजर अगर दादाजी बन जाते हैं तो वहां WOP की बेनिफिट नहीं मिल सकती है। WOP बोले तो वेवर ऑफ बेनिफिट की भगवान न करे कुछ हो, अगर किसी तरह का क्लेम होता है तो उसमें WOP का बेनिफिट नहीं मिलता है और वो प्रीमियम आपको कंटिन्यू पॉलिसी टर्म तक जमा करना पड़ता है। तो इस बात को जरूर आपको ध्यान देना चाहिए और यही उचित ये पॉलिसी लेने का, child plan लेने का उचित तरीका होता है। तीसरी बात बताएंगे कि child plan लेने के फायदे क्या क्या हैं। तो child plan लेने के एक तो सबसे बड़े फायदे ये होते हैं कि आप स्ट्रेस फ्री हो जाते हैं, टेंशन फ्री हो जाते हैं। यदि आपने अपने बच्चे के लिए पॉलिसी ले चुकी है तो संपूर्ण परिवार के तरफ से टेंशन फ्री हो जाते हैं, ऐसा नहीं कि सिर्फ बच्चे के तरफ से, क्योंकि एक child plan में एक तरह से माता भी कवर होती है, आप भी कवर्ड होते हैं और बच्चा भी कवर्ड होता है। माता को मैं इसलिए कवर बोलता हूँ, बच्चे के माता को, कि भगवान ने कुछ हो प्रपोजर का, लेकिन अगर कुछ प्रपोजर का होता है तो फिर ये बर्डन नहीं रहता है बच्चे के माता जी पर कि कैसे उसकी पढ़ाई होगी, कैसे उसका परवरिश होगा या फिर कैसे इस पॉलिसी का प्रीमियम जमा होगा। तो यहाँ आप देखेंगे कि सर्वप्रथम इससे स्ट्रेस फ्री हो जाते हैं, टेंशन फ्री हो जाते हैं कि हमने बच्चे के लिए कुछ नहीं किया, बहुत कुछ कर दिया। एक आपने उचित अगर पॉलिसी ले लिया, एक ऐसा डिजाइन करके लिया कि उसके आने वाले 5 साल, 6 साल, 8 साल के बाद जो स्कूलिंग फी होगा या फिर आगे के जो फी होंगे उसको हम कवर कर पाएंगे। दूसरा कि आप देखेंगे कि Insurance पॉलिसी में टैक्स सेविंग का बात होता ही है, तो 80C के तहत आप टैक्स लेते ही हैं और जो मैच्योरिटी लेते हैं, मैच्योरिटी इस पॉलिसी का जो मिलता है वो टैक्स फ्री होता है 10(10D के तहत। तीसरा कि बच्चे के जन्म लेने के साथ ही आप एक बचत का अच्छा अनुभव कर लेते हैं, बचत का अच्छा तरीका उठा लेते हैं, जिससे एक सेविंग भी आपकी स्टार्ट हो जाती है। चौथा आप देखेंगे कि इसमें लोन जो आप बच्चे के लिए चाइल्ड लोन के प्लान करते हैं, तो हम कहेंगे कि जो चाइल्ड लोन का आपका उम्मीद रहता है कि इस तरह मुझे लोन लेना पड़ेगा, एजुकेशन लोन, तो इसको अगर आप लंबी अवधि का पॉलिसी ले लेते हैं child plan के रूप में, तो आपको एजुकेशन लोन लेने की जरूरत नहीं पड़ती है। एजुकेशन लोन आप तब लेते हैं जब बच्चे के हायर एजुकेशन की जरूरत पड़ती है, जहां काफी प्रीमियम की जरूरत लग जाती है कि 2 लाख, 4 लाख, 5 लाख एनुअल प्रीमियम लगने लगता है। तो क्यों न हम आज ही ऐसा पॉलिसी ले लें तो उसके मैट्रिक के बाद, इंटर के बाद, यानी कि उम्र के 15 साल या फिर 17 साल के बाद उस प्रीमियम की Insurance से ही भरपाई होने लगे। चूंकि सबसे बड़ा फायदा क्या हुआ कि भगवान न कर पूछो कि वही आपका प्रीमियम उस टाइम वहां से मिलना स्टार्ट हो जाता है। इसलिए हम बार बार बोलते हैं कि अगर child plan को आज ही हम टारगेट करके ले लेते हैं तो आने वाले भविष्य में किसी चीज की जरूरत नहीं पड़ती है। लोन के तरफ हमारा ध्यान ही नहीं जाता है, चूंकि यहीं से हमारे पेमेंट की भरपाई हो सकती है, हो जाती है। चौथी बात कहेंगे कि child plan लेने के नुकसान भी होते हैं। तो हम देखेंगे कि child plan लेने से नुकसान क्या होते हैं। चूंकि Insurance पॉलिसी लेने से फायदा ही फायदा होता है, तो फिर यहाँ नुकसान के क्या सवाल आ जाती है। लेकिन इसे भी कृपया आप ध्यान से सुनिएगा कि अगर आप अपने बच्चे की अच्छी तरह से परवरिश नहीं करते हैं तो भी बहुत बड़ा नुकसान है। इसमें सबसे बड़ा हाथ यह होता है कि बच्चे की ढंग से परवरिश नहीं हुई हो, बच्चे को अच्छा संस्कार नहीं मिला हो और बच्चे का अच्छा संगत नहीं मिला हो। हालांकि कोई भी ऐसी माता पिता नहीं है बच्चे के जो बच्चे की इन तीनों जरूरतों की पूर्ति करने में कमी करे, लेकिन एक जो है संगत मिलना, ये डिपेंड करता है बच्चे के संस्कार पर कि बच्चा का जैसा संस्कार होगा वैसा वो अपने लिए साथी भी ढूंढ लेगा, अपना संगत भी प्राप्त कर लेगा। नहीं तो उस रुपये का अगर आप child plan ले लिए हैं कि जहां इस पॉलिसी का जो सर्वाइवल बेनिफिट मिलेगा, जो रेगुलर रिटर्न मिलने लगेगा, उसका वो बच्चा के नाम से अगर मिलता है तो कहीं वो बच्चा मिसयूज ना करे, क्योंकि child plan में जैसे ही आप अगर बच्चे के नाम से पॉलिसी लेते हैं तो वो सारा रुपया उसको मिलेगा, बच्चे को, ना कि प्रपोजर को। तो बच्चे को जैसे ही पैसा मिलने लगेगा तो बच्चा तो हो जाएगा वो इंटर के लेवल का, मैट्रिक से ऊपर का, तो उस समय उनका लत बिगड़ सकता है संगत में आके। तो हम यही कहेंगे कि बच्चा का नुकसान भी होता है इस पॉलिसी से, लेकिन पॉलिसी जब भी लें तो यहाँ ध्यान दें, अगर नुकसान से बचना है तो कि हमेशा अपने नाम से लें। चूंकि एक चीज ध्यान दीजिएगा, पॉलिसी आप अपने नाम से लें या फिर बच्चे के नाम से, दोनों में महत्वपूर्ण भूमिका आप ही की है, क्योंकि इनकेस अगर कुछ होता है तो उस समय आप ही के द्वारा दिए गए प्रीमियम की भरपाई के लिए बीमा ली जाती है। ऐसा बीमा कभी नहीं लें कि अगर बच्चे का कुछ हो जाता है तो मुझे सम इंश्योर्ड मिले, मुझे नहीं लगते है कि उसकी जरूरत कभी आती है। बच्चे का कुछ हो जाने से आपकी आर्थिक कोई नुकसान नहीं होती है। हाँ, बहुत बड़ा दुख जरूर होता है, अपूरणीय क्षति होती है, लेकिन ऐसा कभी नहीं लेना चाहिए पॉलिसी जिसमें बच्चे का life insurance हो। मुझे नहीं लगता है उसकी जरूरत लगती है। life insurance है जरूरत होती है जो अर्निंग पर्पस होते हैं, पर्सन होते हैं, जो अर्निंग मेंबर होते हैं, या फिर जो बच्चे के पिता होते हैं या माता होती हैं, क्योंकि इनके अनहोनी से ही बच्चा प्रभावित हो सकता है या फिर परिवार प्रभावित हो सकता है जो कमाने वाले व्यक्ति हैं। नहीं तो जिससे घर नहीं चलता है उनको Insurance की बहुत ज्यादा आवश्यकता नहीं है मेरे हिसाब से। बाकी आप अपना मर्जी आप देख सकते हैं। इसीलिए हमेशा हम यहाँ एक बात जरूर कहेंगे कि पॉलिसी अपने नाम से लें और WOP जरूर लगा लें, वेवर ऑफ प्रीमियम, जिससे कि ऐसे बाय डिफॉल्ट बहुत सारे Insurance कंपनियां WOP inbuilt रहती है child plan में, लेकिन अगर किसी किसी कंपनी में नहीं हो, जैसे आपको देखने को बहुत जगह मिल जाएगा, जो भी पॉलिसी कर रहे हैं आपके एडवाइजर एजेंट महोदय उनसे जरूर पूछ लीजिए कि इसमें इनबिल्ट है कि अलग से लेना पड़ेगा। तो इनबिल्ट हो तो अच्छी बात है, नहीं हो तो आप जरूर ले लीजिए, पूछ के ले लीजिए, क्योंकि उसके बिना child plan कभी मत लीजिएगा। अब यहाँ मैं अंतिम और पांचवी बात कहना चाहूंगा कि child plan कैसा लेना चाहिए। तो जैसा कि मैं बता रहा था कि child plan ऐसा लेना चाहिए जिसमें रेगुलर इनकम हो, पॉलिसी टर्म के बाद, प्रीमियम पेइंग टर्म के बाद, या फिर आपके बच्चे को कब से पैसे की जरूरत पड़ेगी, ये बात आपसे बेहतर कोई नहीं जान सकता है, क्योंकि आप जानते हैं कि आज के एजुकेशन के दौर में हमारे बच्चे को कब से और कितना रुपया देने की जरूरत पड़ेगी। क्योंकि अगर आपको लगता है कि मैं 10th तक अफोर्ड कर सकता हूं तो आप अपने से प्रीमियम दें। 10th के बाद यानी कि 15 ईयर 14 ईयर के बाद रेगुलर इनकम का प्लान करें। और नहीं तो आपको लगता है कि मुझे 5th के बाद ही कुछ Insurance से सपोर्ट लेना चाहिए, तो आप 10 साल के बाद यानी देख लें कि कौन से ईयर में उसका 5वां क्लास होने जा रहा है, उस टाइम से आप चाहें तो रेगुलर इनकम स्टार्ट करा सकते हैं। यह आपके ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि रेगुलर इनकम का एक टाइम होता है कब से आप लेना चाहते हैं, पहली बात। दूसरी बात आती है कि इसमें रेगुलर इनकम लें। रेगुलर इनकम में भी 2-3 तरह की बात होती है। एक होती है कि रेगुलर इनकम हम बोल रहे हैं उसको जो मनी बैक मिलता है। जैसे child plan में क्या होता है कि अगर आपने 20 साल की पॉलिसी ली तो कुछ होता है जिसमें 10 वर्ष पे करना होता है, कुछ 15 वर्ष, मतलब लिमिटेड पीरियड होता है। तो उसके बाद एक और टाइम उसमें फिक्स होता है कि आपको कब से ये रेगुलर इनकम चाहिए। तो रेगुलर इनकम से हमारा ये आशय होता है कि इंटरवल देखिएगा, कुछ कुछ पॉलिसी में 1 साल 2 साल के बाद गैप होता है, जबकि आपको गैप की जरूरत नहीं है। नहीं तो उस गैप का लेके आप क्या करेंगे? अगर जो रेगुलर इनकम में इंटरवल हो तो उससे क्या फायदा होगा कि 1 साल बाद मिले, 2 साल बाद मिले। 1 साल 2 साल कहने का मतलब कि अगर 18वें साल में मिलता है तो फिर 1 साल बाद यानी 20वें में मिलेगा, फिर 21वें छोड़कर 22वें मिलेगा। तो इस तरह से आपके बच्चे की पढ़ाई नहीं हो सकती है। तो मेरा कहना होता है कि आप रेगुलर यहाँ लेने का प्रयास करें। रेगुलर बोले तो अगर आपको 15वें साल से चाहिए तो 15वें, 16वें, 17वें, 18वें रेगुलर चाहिए, क्योंकि उससे आपको सपोर्ट मिल सकता है या फिर पॉलिसी एजुकेशन लोन लेने की जरूरत नहीं पड़ सकती है। तो यहाँ ये ध्यान जरूर देना होगा कि पॉलिसी मेरा ऐसा होना चाहिए जिसमें रेगुलर इनकम होना चाहिए विदाउट इंटरवल। दूसरी बात जो मैं पहले बता रहा था कि पॉलिसी में WOP जरूर होना चाहिए, तो WOP देख के लेना होगा। ये अगर छोड़ देते हैं तो बहुत बड़ा नुकसान होगा child plan के मामले में, क्योंकि WOP में बहुत ज्यादा कोई प्रीमियम नहीं लगता, माइनर लगता है 100 रुपया से 50 रुपया 1 लाख में। तो इस हिसाब से अगर आप 10 लाख रुपए का सम इंश्योर्ड लेते हैं, 500-600 रुपए के आसपास में WOP आता है या उससे कम ही आता है। तो WOP के बिना कोई भी पॉलिसी न लें। और कहेंगे कि अगर आपको ऐसा प्लान लेने की है तो आप उसमें जरूर ध्यान दीजिए कि मेरे बच्चे को कब से पैसे की जरूरत, उस तरह का प्लान लिया जाए। चूंकि हर Insurance कंपनी में child plan है, चाहे LIC हो, टाटा हो, बिरला हो, श्रीराम हो, बजाज हो, रिलायंस हो, ऐसी जो भी हो, जितनी life insurance कंपनियां हैं सभी Insurance कंपनियों में child plan पड़ा हुआ है। तो उस child plan को देखें, अपने जरूरत के अनुसार समझे जाने, तभी जाके child plan लें। नहीं तो बिना इन पांचों बिंदुओं को आप ध्यान दिए, बिंदुओं से परखे बिना आप कभी भी किसी पॉलिसी लेने का प्लान नहीं करें मेरे हिसाब से। बाकी आपकी मर्जी। मेरा कहना यहाँ एक ही बात है कि नए अंदाज का मतलब हो गया, मैं किसी भी एक कंपनी का एक पॉलिसी नहीं बता रहा हूं, मैं संपूर्ण ऐसी पॉलिसी की जानकारी देने का प्रयास कर रहा हूं नए साल में, जिसकी जरूरत तो आपको है, लेकिन किस किस बातों पे ध्यान देना चाहिए। इंडोमेंट पॉलिसी हो तो क्या होना चाहिए, मनी बैक हो तो क्या होना चाहिए, पेंशन प्लान हो तो क्या होना चाहिए, इन सारी बातों को मैं स्टेप बाय स्टेप बताते जाऊंगा। आगे भी मेरे आने वाले वीडियो इसी तरह के वीडियो होंगे जिसमें आपको संपूर्ण जानकारी मिलेगी, संपूर्ण अनुभव मिलेगा। मैंने अनुभव की ही बात बताई कि दादाजी अगर पॉलिसी लेते हैं तो बच्चे को नहीं मिलता है उसमें WOP का फैसिलिटी, तो इसलिए बोलेंगे इसको ध्यान दीजिए। अगर अच्छा लगा वीडियो तो आप जरूर लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा दोस्त मित्रों के साथ और कमेंट कर जरूर बताइएगा मुझे। तो मित्रों एक बात जरूर कहेंगे कि सब्सक्राइब कर बेल आइकन ऑल को जरूर दबा लीजिएगा, इससे मुझे बहुत बड़ी खुशी मिलती है और बेल आइकन से आपको हमेशा मेरा आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलते रहता है। मित्रों तो जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।